बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my kitchen. मैं हूं शेफ़ हफ्सा और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही डिलीशियस से chocolate cupcakes की रेसिपी लेके आई हूँ। ये cupcakes बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे, बहुत ही चॉकलेटी, सॉफ्ट और डिलीशियस। तो आइए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक बोल में ऐड करेंगे तीन अंडे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे half cup sugar, one third cup brown sugar. यहाँ पे पाउडर्ड ब्राउन शुगर का इस्तेमाल करना है, light brown sugar, one four teaspoon salt यानी कि नमक। और अब हम इसको एक बीटर की मदद से अच्छी तरह से बीट कर लेंगे। हमें इसको तब तक बीट करना है जब तक इसमें मौजूद चीनी जो है वो अच्छे से बिल्कुल डिज़ोल्व ना हो जाए। चीनी के दाने बाकी नहीं रहने चाहिए। और जब अच्छे से इसमें चीनी मिक्स हो जाएगी तो अंडा इस तरह से फ्लफ़ी सा हो जाएगा। इतना इसको बीट करना है। तो ये हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून वनीला एसेंस और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब भी मिक्स हो जाएगा तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे हंड्रेड ग्राम्स ऑयल या फिर मेल्टेड बटर, हंड्रेड ग्राम्स ऐड करना है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। बीटर का काम हो गया है, अब बीटर को हटा लेंगे। अब हम एक बोल में एक छन्ना रखेंगे। इसमें ऐड करेंगे एक कप मैदा, one fourth cup milk powder बहुत ही डिलीशियस फ्लेवर के लिए, और one fourth cup cocoa powder. ये सब चीज़ें ऐड करनी है और इसको हम छान के बोल में ऐड कर लेंगे अच्छे से। तो जितने भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स होते हैं ना उसको इस तरह अच्छे से छान के बोल में ऐड करना चाहिए। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे इस तरह से फोल्ड करते हुए। इस तरह से इसमें लम्स नहीं बनेंगे। और इस तरह ये अच्छे से मिक्स हो चुका है और हमारे बहुत ही डिलीशियस से chocolate cupcakes का बैटर बिल्कुल रेडी है। बहुत ही डिलीशियस cupcakes बनते हैं। अब देखिए यहाँ पे मेरे पास एक मफिन ट्रे है, इसमें हम इस तरह से कपकेक लाइनर्स को रखेंगे और इसमें हम चॉकलेटी बैटर ऐड करेंगे। हमें इसको ना जस्ट थ्री फोर्थ तक फिल करना है, यानी कि पेपर कप का तीन हिस्सा भरा हो, एक हिस्सा खाली हो। तो इस तरह से मैंने तमाम फिल कर लिए हैं। अब हम इसको बेक कर लेंगे।
तो हम इसको बेक करेंगे 180 पे 15 टू 20 मिनट्स के लिए। इंशाल्लाह cupcakes जो है वो अच्छे से बेक हो जाएंगे। जब तक cupcakes बेक हो रहे हैं तब तक हम फ्रॉस्टिंग तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए हम एक बोल में ऐड करेंगे 1 कप डार्क चॉकलेट। चॉकलेट को हमें स्मॉल चंक्स में इस तरह से चॉप कर लेना है। साथ ही हम यहाँ पे ऐड करेंगे 1 कप हॉट व्हिपिंग क्रीम, यानी कि व्हिपिंग क्रीम को हल्की आंच पे गर्म कर लें और जब वो बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाए तो उसको चॉकलेट में ऐड कर लें। गर्मा गर्म व्हिपिंग क्रीम चॉकलेट के साथ जाके मिलेगी तो चॉकलेट जो है वो डिज़ोल्व हो जाएगी। तो चॉकलेट जिस तरह अच्छे से मेल्ट हो गई है, अब हम इसको थोड़ी सी देर के लिए फ्रिज में रखेंगे 1 से 2 मिनट के लिए, ताकि हल्का सा ठंडा हो जाए। और जब ये हल्का ठंडा हो जाएगा तो हम इसको अच्छे से बीट कर लेंगे। हम इसको तब तक बीट करेंगे जब तक इसमें स्टिफ पीक्स ना बन जाए। बिल्कुल अच्छे से इस तरह से मैंने बीट कर लिया, एकदम क्रीमी सी ये चॉकलेट रेडी है। अब हम इसको पाइप कर लेंगे। तो इसके लिए हम फ्रॉस्टिंग को एक पाइपिंग बैग में ऐड करेंगे स्टार नोज़ल के साथ और इस तरह से मफिन्स के ऊपर इसको पाइप कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे बहुत ही डिलीशियस से chocolate cupcakes जो है वो रेडी हो जाएंगे। देखिए कितने डिलीशियस लग रहे हैं ये। तो जी देखिए हमारे बहुत ही डिलीशियस से चॉकलेट मफिन्स जो है वो बिल्कुल रेडी हैं और बहुत ही परफेक्ट बने। अगर आपको इसकी रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।